हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talks. और आज हम बात करने वाले हैं होम लोन के बारे में कि अगर आप 15 लाख का होम लोन ले रहे हो 10 सालों के लिए, तो हम दो टॉप बैंक से इसका कंपैरिजन करके आपको दिखाएंगे कि दोनों ही बैंकों में आपका क्या Interest Rate चल रहा है, क्या क्या एलिजिबिलिटीज चाहिए, क्या क्या Documents रिक्वायर होंगे। तो एक बैंक होगी SBI हमारी, जो कि सरकारी बैंक है, टॉप सरकारी बैंक है, और वही दूसरी होगी आपकी HDFC, जो टॉप प्राइवेट बैंक है आपकी। तो दोनों ही बैंकों के आज हम कंपैरिजन करके दिखाएंगे और क्या क्या Documents रिक्वायर होंगे, क्या क्या Eligibility चाहिए, तो इन सब की बात करेंगे हम इस वीडियो में। तो अगर आप हमारे चैनल पर अब तक नए हो तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जाते हैं होम लोन देसी लोन वाली वेबसाइट पर। यहाँ पे आपको सारे बैंकों के home loan, personal loan, car loan से रिलेटेड इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाते हैं सारे बैंकों से। जैसे मुझे अब देखना है SBI home loan, तो मैं इस पर क्लिक करूंगा। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, मैं ये वाली साइट पे आ गया और जैसे ही मैं इधर पे आ गया HDFC bank home loan पर क्लिक करूंगा तो मैं HDFC bank की ये वाली साइट पे आ जाऊंगा। तो यहाँ पे आपको सारे देखिए इंपॉर्टेंट लिंक्स यहाँ से आपको मिल जाएंगे। जैसे SBI में आपका ऑफिशियल साइट पे जाना है, Interest Rate चेक करना है, क्या क्या NRIs के लिए होम लोन चल रहा है, क्या Interest Rate चल रहा है, EMI कैलकुलेट करना है, कुछ SBI bank home loan related questions हैं यहाँ पे, तो ये सब यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। क्या क्या कार्ड्स चल रहे हैं, SBI loan accounts, card, investment, deposit, तो इन सब के इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो इस साइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एक बार चेकआउट करना मत भूलिए। ऐसे ही HDFC में भी आप देख सकते हो, जैसे अप्लाई करना आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो, ऑफिशियल साइट पे जा सकते हो, यहाँ से होम लोन रिलेटेड क्वेश्चन देख सकते हो, क्या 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 एलिजिबिलिटीज़ और क्या क्या Interest Rate चल रहा है, ये सब यहाँ से चेक कर सकते हो। तो अब हम लोग चलते हैं सबसे मेन काम के लिए, चलते हैं EMI calculator. तो आप यहाँ जाइएगा, उसके बाद बेस्ट EMI calculator आएगा यहाँ पे आपको। तो इन बेस्ट EMI calculator पर जहीं आप जाएंगे तो आप इस पेज पे आ जाएंगे। अब यहाँ से हमको चेक करना है पर्सनल लो, होम लोन। तो होम लोन के लिए आपको सबसे पहले हमें लिखना है 15 लाख का होम लोन। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे अमाउंट डाल दिया 15 लाख रुपए। यहाँ भी हम दोनों जगह अमाउंट डाल लेते हैं। तो यहाँ पे हम 15 लाख डाल दिया। उसके बाद अब आप यहाँ पे Interest Rate, अब Interest Rate देखने के लिए हम लोग चलते हैं इनके ऑफिशियल साइट पर। यहाँ पे देख लेते हैं SBI home loan का जो Interest Rate स्टार्टिंग हो रही है वो हो रही है 6.65 से। वहीं HDFC की जो स्टार्टिंग हो रही है वो स्टार्टिंग हो रही है 6.70% है। तो according to your CIBIL score, अगर आपका सिविल स्कोर 800 के ऊपर है तो आपको SBI 6.65 पर आपको यहाँ पे लोन प्रोवाइड करेगी। वहीं HDFC का भी अब अगर आप 750 के आपका अबव है आपका सिविल स्कोर तो आपको 6.70% पर आपको यहाँ पे होम लोन प्रोवाइड कर देगी। तो यही हम यहाँ पे डाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमें डालना है 6.65% जो मैंने मिनिमम अभी लेके चल रहे हैं। तो यहाँ पे आप यहाँ पे भी डाल सकते हैं 6.70%।
अब लोन टेन्योर सेलेक्ट करना होगा। लोन टेन्योर मैंने सेलेक्ट किया दस सालों का, तो यहाँ से हमने दस साल सेलेक्ट किया और यहाँ भी मैंने दस साल सेलेक्ट कर लिया। अब देखते हैं कि क्या ईएमआई बनेगी आपकी मंथली। तो यहाँ देख लीजिए आपकी दोनों ही ईयर्स में मंथली ईएमआई क्या बनेगी। तो जो एसबीआई में बनेगी मंथली ईएमआई वो बनेगी आपकी सत्रह हज़ार एक सौ सैंतालीस रुपये। टोटल इंटरेस्ट जो आपको पेबल करना होगा वो करना होगा पाँच लाख सत्तावन हज़ार छः सौ अट्ठासी अट्ठाईस रुपये और टोटल पेमेंट जो आपकी बनेगी वो बनेगी बीस लाख सत्तावन हज़ार छः सौ अट्ठाईस रुपये। ऐसे ही यहाँ पे एच डी एफ सी में जब आप ई एम आई कैलकुलेट करोगे तो आपकी जो ई एम आई बनेगी मंथली वो बनेगी सत्रह हज़ार एक सौ पचासी रुपये। टोटल इंटरेस्ट पेबल आपको करना होगा पाँच लाख बासठ हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये। टोटल पेमेंट जो आपको करनी होगी वो करनी होगी बीस लाख बासठ हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये। यहाँ पे आप ग्राफ के माध्यम से भी देख सकते हो। उसके बाद आप नीचे चलिएगा तो यहाँ से आप पूरा ईयरली और मंथली वाइज अपना यहाँ से चेक कर सकते हो। यहाँ पे आप जैसे दो हज़ार बाईस में आपका अप्रैल महीने में मान लीजिए आपकी फर्स्ट ई एम आई चालू हुई तो यहाँ पे जो आपका फर्स्ट महीने का प्रिंसिपल बनेगा वो बनेगा आठ हज़ार आठ सौ चौंतीस, इंटरेस्ट बनेगा आठ हज़ार तीन सौ बारह, टोटल पेमेंट जो आपको इस महीने करनी होगी वो करनी होगी सत्रह हज़ार एक सौ छियालीस रुपये। ऐसे ही आप यहाँ भी ईयरली और मंथली चेक कर सकते हो। यहाँ पे आपका जो प्रिंसिपल बनेगा वो आठ हज़ार आठ सौ दस, इंटरेस्ट बनेगा आठ हज़ार तीन सौ पचहत्तर, टोटल पेमेंट आपकी बनेगी सत्रह हज़ार एक सौ पचासी रुपये। यहाँ से आप फिर हर ईयरली और पूरे मंथली वाइज आप यहाँ से निकाल सकते हो और प्रिंट भी निकाल सकते हो। तो इन साइटों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एक बार यहाँ से चेकआउट करना मत भूलिएगा। अगर आप home loan, personal loan, car loan लेने जा रहे हो तो सबसे पहले यहाँ पे आइएगा, अपना अमाउंट डालिएगा, क्या Interest Rate चल रहा है बैंक का, कितने सालों के लिए आपको लेना है। यहाँ से आपको पूरी डिटेल, पूरी फुली डिटेल आपको यहाँ से मिल जाएगी होम लोन रिलेटेड। तो अब आइए हम लोग चलते हैं क्या क्या एलिजिबिलिटीज़ चल रही हैं अभी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले गया मैं इस साइट पे, तो इस पे आप देखिए S B I home loan highlights में Interest Rate जो चल रहा है एस बी आई का six point six five to seven point six five percent चल रहा है। लोन अमाउंट आपको यहाँ पे अप टू नाइन्टी परसेंट आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू का मिल रहा है। मान लीजिए आप दस लाख रुपए का प्रॉपर्टी है तो आपको नौ लाख तक का यहाँ से loan S B I home loan provide कर देगी। उसके बाद लोन टेन्योर जो है आपको तीस सालों तक के लिए मिल रहा है और प्रोसेसिंग चार्जेस जो हैं अगर S B I home loan first offers के तहत लेते हैं तो यहाँ पे Processing Fee आपकी नील रहेगी। वहीं H D F C home loan में जो आपका लोन अमाउंट यहाँ भी आपको नाइन्टी परसेंट आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू का मिलेगा। टेन्योर यहाँ भी आपको तीस सालों तक के लिए मिल रहा है। यहाँ पे Processing Fee के जो बटे हुए हैं वो बटे हैं फॉर सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल्स के लिए आपको पॉइंट फाइव जीरो परसेंट तक लगेगा आपके लोन अमाउंट का, जो कि मैक्सिमम आपका तीन हज़ार रुपये तक जाएगा। वहीं आपके लिए for self employed non professionals के लिए जो है वो प्रोसेसिंग चार्जेस जो लगेंगे वन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट लगेंगे। जो आपका लोन अमाउंट होगा वो लोन अमाउंट का जो आपका पैंतालीस सौ से मैक्सिमम आपका यहाँ पे Processing Fee लग सकती है। अब यहाँ से हम क्या देख लेते हैं Eligibility क्राइटेरिया क्या चल रहा है। तो सबसे पहले हम गए एलिजिबिलिटीज़ क्राइटेरिया में, तो यहाँ से eligibilities criteria for SBI home loan, तो आपकी जो एज होनी चाहिए वो अठारह से सत्तर साल के बीच में होनी चाहिए और नेशनलिटी आप इंडियन हो, एनआरआई हो, पीआई हो, इनमें से कोई भी आप हो सकते हो। वहीं Eligibility criteria of HDFC के लिए भी एज आपकी इक्कीस साल से पैंसठ साल के बीच में होनी चाहिए। प्रोफेशनल जैसे सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, प्रोफेशनल्स हैं, doctors, lawyers, engineer, CA, architect, consultant है, सेल्फ एम्प्लॉयड नॉन प्रोफेशनल्स हैं या कमिश्नर, एजेंट है, कॉन्ट्रैक्टर हैं, तो इन सबको HDFC home loan provide कर देगी। नेशनलिटी इंडियन रेजिडेंट को करेगी और जेंडर ऑल ऑल जेंडर्स को कर सकते। वहीं वहाँ फॉर फ्लैक्सी पे होम लोन है, यहाँ पे कुछ एसबीआई के होम लोन के ऑफर हैं अलग अलग, तो जैसे चल रहा है for privilege home loan, Shaurya home loan, for realty home loan, for YONO insta home loan top up, SBI home loan to non salaried है, फॉर ट्राइबल्स है। तो ये ये एसबीआई के होम लोन ऑफर यहाँ पे चल रहे हैं। तो अब देख लेते हैं क्या क्या Documents रिक्वायर होंगे दोनों के लिए। तो जो जनरल Documents होंगे वो उसके लिए आपको एसबीआई में आईडी कार्ड ऑफ एम्प्लॉयर देना होगा, ड्यूली फिल्ड एप्लीकेशन फॉर्म देनी होगी, फिर three passport size photograph, ID proof के लिए आपको PAN card, voter ID card, passport, driving licence ये सब देना पड़ेगा। एड्रेस प्रूफ के लिए आप copy of telephone bill, electricity bill, water bill इनमें से कोई भी दे सकते हो। आधार कार्ड, पासपोर्ट कॉपी कोई भी आप यहाँ से एड्रेस प्रूफ के लिए दे सकते हो। तो यही सेम इसमें भी लगेगी फॉर सैलरीड के लिए भी एचडीएफसी में PAN card, passport, voter ID card, driving licence आपको आईडी प्रूफ की तरफ देना पड़ेगा। और फिर अब यहाँ पे एसबीआई में जो प्रॉपर्टी पेपर्स मांगते हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हो, उनकी पूरी डिटेल दी हुई है कि परमिशन ऑफ कंस्ट्रक्शन चाहिए, सेल एग्रीमेंट रजिस्टर्ड चाहिए, ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट चाहिए, कॉपी ऑफ प्लान अप्रूव चाहिए, registered development agreement of the builder चाहिए, कन्वेंसी डीड चाहिए, बैंक अकाउंट डिटेल चाहिए। और उसके बाद अकाउंट स्टेटमेंट में आपको एसबीआई के लिए बैंक अकाउंट स्टेटमेंट आपको लास्ट सिक्स मंथ का देना पड़ेगा। लोन अकाउंट स्टेटमेंट अगर आपका पहले कभी लोन चल रहा है तो उसका लास्ट ईयर, लास्ट एक ईयर का आपको यहाँ पे स्टेटमेंट यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। फिर यहाँ से income proof for salaried applicants के लिए आपको SBI home loan में क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी, तो लास्ट थ्री मंथ की सैलरी स्लिप ज़रूरत पड़ेगी और copy of ITR form sixteen जो आप जिस कंपनी में भी काम करते हो तो वहाँ से आपको फॉर्म सिक्सटीन मिल जाएगा। उसके बाद income proof for non salaried applicants के लिए आप आईटीआर आपको देना पड़ेगा लास्ट थ्री ईयर का, बिजनेस एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा, जो भी आप जिस भी कंपनी आप कोई चला रहा हो तो उसका बिजनेस जो एड्रेस प्रूफ है वो यहाँ पे देना पड़ेगा। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देना पड़ेगा, balance sheet for last six three years की, टीडीएस सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, qualifi qualification certificate for CA, अगर आप सीए हो और अगर आपको होम लोन चाहिए तो आपको अपना क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, डॉक्टर्स के लिए भी और अदर प्रोफेशनल्स के लिए भी। उसके बाद बिजनेस लाइसेंस डिटेल देनी पड़ेगी। तो ये ये इंपॉर्टेंट Documents चाहिए होंगे आपके SBI home loan के लिए। और वहीं आप देख लेते हैं HDFC home loan के लिए क्या क्या Documents चाहिए होंगे। तो यहाँ से आईडी प्रूफ के लिए तो आप पैन कार्ड, पासपोर्ट इनमें से दे सकते हो। इनकम प्रूफ के लिए आपको सैलरी स्लिप देनी होगी लास्ट थ्री मंथ की। फॉर सैलरीड के लिए I T R I T R income tax return दिखाना पड़ेगा एंड फॉर्म सिक्सटीन आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। उसके बाद bank account statement past six year का, सिक्स मंथ्स का आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। फिर यहाँ से आपको फॉर सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए यहाँ पे देख लीजिए आईटीआर आपको इनकम टैक्स रिटर्न आपका लास्ट थ्री इयर्स का यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। उसके बाद current account statement of business entity for past six month ये आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। उसके बाद balance sheet and profit and loss account statement for three years ये आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा फॉर सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए। अब प्रॉपर्टी रिलेटेड Documents भी देख सकते हैं। फॉर न्यू होम, अगर आप न्यू होम खरीद रहे हो तो अलॉटमेंट लेटर कॉपी या बायर एग्रीमेंट दिखाना होगा। पेमेंट रिसिप्ट दिखानी होगी आपने जो पेमेंट जिससे भी आपने ख़रीदा है बिल्डर से, तो यहाँ पे आपको उसकी पेमेंट रिसिप्ट यहाँ पे दिखानी पड़ेगी। और अगर फॉर रीसेल होम के लिए चाहिए तो टाइटल डीड चाहिए आपको, एग्रीमेंट ऑफ सेल कॉपी चाहिए, इनिशियल पेमेंट रिसिप्ट चाहिए जो आपने ख़रीदा हुआ है उसको। फॉर कंस्ट्रक्शन अगर कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे टाइटल डीड ऑफ प्लॉट चाहिए, जिससे पता चलता है इस घर का मालिक कौन है। उसके बाद copy of plan approved by local authority, no encumbrance proof of on the property. उसका total estimate of construction by civil engineer architect, मतलब टोटल एस्टिमेट आपका जो आप अगर आपने कोई प्लॉट ख़रीदा है तो उस पर आप कंस्ट्रक्शन करा रहे हो तो कोई भी इंजीनियर या आर्किटेक्ट से आप पूरा टोटल एस्टिमेट का दिखाएंगे कि कितना कंस्ट्रक्शन में आपका एस्टिमेट लगेगा। वहीं अदर Documents में आप for salaried applicant proof of own contribution, bank statement last six month का appointment letter, passport size photo, और यहाँ पे Processing Fee जो चेक है वो आपको H D F C bank limited के से करनी होगी आपको यहाँ पे। कि अगर आप SBI से और HDFC दोनों बैंकों से कंपैरिजन करा हमने SBI कि अगर आप होम लोन ले रहे हो तो दोनों बैंकों में कौन से बैंक आपके लिए अच्छे हो सकते हैं होम लोन लेने के लिए, और क्या-क्या इंपॉर्टेंट Documents चाहिए, क्या-क्या Eligibility चाहिए दोनों में। और इस साइट पर विजिट करना मत भूलिएगा, इस साइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ से आप सारे बैंकों के important home loan, personal loan, car loan से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन यहाँ से चेक कर सकते हो। अगर आपको ईएमआई कैलकुलेट करना है तो बेस्ट ईएमआई कैलकुलेटर से जाके आपका ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हो। यहाँ पे आप home loan, personal loan, car loan से रिलेटेड सारे ही यहाँ पे ईएमआई अपना मंथली चेक कर सकते हो। और अगर आप हमारे चैनल पर अब तक नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।